माघ मास के शुक्ल पक्ष की ekadashi को जया एकादशी के नाम से जाना जाता है। जया एकादशी के दिन व्रत रखने और भगवान विष्णु की पूजा आराधना करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है और पिशाच योनि से मुक्ति मिलती है। में आज हम आपको ekadashi व्रत कथा के बारे में बता रहे हैं। यदि आप व्रत रखते हैं तो आपको जया एकादशी व्रत कथा का पाठ जरूर करना चाहिए। जया एकादशी व्रत कथा कुछ इस प्रकार है। एक समय नंदनवन में उत्सव का आयोजन हुआ, जिसमें सभी देवी देवता ऋषि मुनि शामिल थे। उस उत्सव में गंधर्व कन्या नृत्य कर रही थी और गंधर्व गीत गा रहे थे। उसमें माल्यवान नाम का एक गंधर्व गायक और पुष्यवती नाम की एक नृत्यांगना थी। माल्यवान को देखकर पुष्यवती उस पर मोहित हो गई। वह मूल्यवान को रिझाने लगी। मूल्यवान पर उसका प्रभाव दिखाई देने लगा और वह सुर ताल भूल गया। संगीत लयविहीन लयविहीन हो गया और उत्सव का आनंद फीका रह गया। उत्सव में शामिल देवों को यह बात बुरी लगी। देवों के राजा इंद्र ने क्रोध में दोनों को श्राप दे दिया, जिसके परिणाम स्वरूप दोनों स्वर्ग से पृथ्वी पर आ गए। मृत्युलोक में हिमालय के जंगल में वे पिशाचों का जीवन व्यतीत करने लगे। वे अपने इस पिशाची जीवन से दुखी थे। संयोगवश एक बार माघ शुक्ल की जया एकादशी को उन दोनों ने कुछ भी नहीं खाया था, न ही कोई पाप कार्य किया था। फल फल फूल खाकर ही अपना गुजारा किया। ठंड में भी भूख से व्याकुल उन दोनों ने एक पीपल के पेड़ के नीचे पूरी रात व्यतीत की। उस दौरान उनको अपनी गलती का पश्चाताप भी हो रहा था। उन्होंने फिर ऐसी गलती न करने का प्रण लिया। सुबह होते ही दोनों के प्राण शरीर से निकल गए। उन्हें मालूम नहीं था कि उस दिन जया एकादशी थी। अनजाने में ही उन्होंने जया एकादशी का व्रत कर लिया। भगवान विष्णु की कृपा से वे दोनों पिशाच योनि से मुक्त हो गए। फिर वे से फिर वे अपने वास्तविक रूप में आ गए और स्वर्ग चले गए। मूल्यवान और पुष्यवती के पिशाच योनि से मुक्ति ही मिली और स्वर्ग में आने से इंद्र आश्चर्यचकित हो गए। उन्होंने दोनों से श्राप से मुक्ति के बारे में पूछा, तब दोनों ने जया एकादशी व्रत का प्रभाव बताया। उन्होंने कहा कि उन उनसे अनजाने में ही सही पर जया एकादशी का व्रत हो गया। भगवान विष्णु की कृपा से वे दोनों पिशाच योनि से मुक्त हो गए। इस तरह से ही जया एकादशी का व्रत करने से लोगों को अपने पापों से मुक्ति मिलती है तथा उन्हें हर सुख भोगने को मिलता है और मुक्ति मिल जाती है और उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है।
माघ महीने के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को जया एकादशी तिथि के नाम से जाना जाता है। इसे जानकर सबसे उत्तम व्रतों में से एक मानते हैं। ekadashi तिथि भगवान विष्णु को समर्पित होती है, यानी इस दिन श्री हरि विष्णु की पूजा का विधान होता है। मान्यता है कि नारायण के आशीर्वाद से, प्रभाव से मनुष्य को सभी परेशानियां व तकलीफें दूर हो जाती हैं। कहते हैं कि जया एकादशी के दिन विधि विधान से पूजा करने से भक्तों को पिशाच अथवा भूत प्रेत की योनि से भी मुक्ति मिल जाती है। अच्छा, मैंने अपने चैनल पर पूजा का भी वीडियो डाल रखा है कि ekadashi की पूजा किस तरीके से की जाए, वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी लेती हूँ आप लोगों से इजाज़त। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी दोस्तों।